उधारन चार बहुपद 2X इघा 3 रिन 3X इघा 2 रिन 1 धन 3 को बहुपद 2X इघा 2 रिन 4X धन 3 से भाग दीजिए यह हल बहुपद 2X की घा 3 रिन 3 X की घा 2 रिन X धन 3 इस बहुपद को हमें भाग देना है यह हमारा भाज है बहुपद 2X इघा 3 रिन 3X इघा 2 रिन X धन 3 को बहुपद 2X इघा 2 रिन 4X धन 3 से भाग दीजिए हल के लिए हम 2X इघा 3 रिन 3 इघा 2 रिन X धन 3 को भाग देंगे 2X इघा 2 रिन 4X धन 3 से इसके लिए सबसे पहले हमें 2X इघा 3 प्राप्त करना है सबसे पहले हम 2X इघा 2 को कहीं X से गुणा करते हैं X से गुणा करते हैं तो हमें क्या प्राप्त होंगा 2X इघा 3 उसी तरह से रिन 4X को जब हम X से गुणा करेंगे तो हमें मिलेंगा रिन 4X इघा 2 धन 3 को फिर X से गुणा करेंगे तो हमें प्राप्त होंगा धन 3X अब चिन बदलेंगे तो धन हुआ रिन रिन हुआ धन और धन 3X हुआ रिन 3X 2X की घा 3 को 2X की घा 3 से जब हम घटाएंगे तो यह शून मिला हमें और रिन 3X की घा 2 को धन 4X की घा 2 से जब जोडने पर हमें X का घा 2 प्राप्त हुआ उसी तरह से रिन 3X रिन 4X और धन 3 को हम नीचे उतार लेंगे अब पुना 2X की घा 2 को ऐसी किस संख्या से गुणा करे जिससे हमें X की घा 2 प्राप्त हुआ इसके लिए हम धन जब हम 1 बटा 2 को 2 से गुणा करेंगे तो 2 दो कट जाएंगा और हमें X का घा 2 प्राप्त होंगा तब हम 2X की घा 2 को धन 1 बटा 2 से गुणा करने पर हमें प्राप्त हुआ रिण 2X और धन 3 को धन 1 बटा 2 से गुणा करने पर हमें प्राप्त हुआ 3 बटा 2 पुना हम यहां पर इसके चिन जो है विप्रीत करेंगे धन का रिण रिण का धन और धन का रिण X की घा 2 रिण X की घा 2 शुन नहीं हुआ और रिण 4X धन 2X बराबर रिण 2X धन कोश्टक में हम लिखेंगे 3 रिण 3 बटा 2 बराबर रिण 2X धन घटाने पर हमें प्राप्त होंगा 6 रिण 3 बराबर 3 बटा 2 तो इस तरह से हमें भागफल बराबर एक धन 1 बटा 2 मिला 500 थन जन 2 बराबर रिण 24 बराबर रिण 2X धन 3 बटा 2 पराप्त होंगे से हमें पराप्त होंगे तरह से बराबर रिण два ऐक धन 3 बटा 2 तो इस प्रemiwow का भागफल